बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं Python backend web development programming with Django and let's start Django. आज इस लेक्चर में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Django, ठीक है। इसमें Django का इंट्रोडक्शन एंड इंस्टॉलेशन और Django के अंदर हम क्या क्या चीज़ें कवर करेंगे वो भी हम साथ में पढ़ेंगे, ठीक है। सो Django बेसिकली है क्या? Django बेसिकली Python framework है, वेब framework. मैं सपोज गूगल पे डायरेक्टली सर्च कर रहा हूँ Django लिख के, तो हमारे पास ये Django प्रोजेक्ट के नाम की वेबसाइट आ जाती है, ठीक है। इसी के अंदर हमें देखें ये डिटेल में मिल जाता है कि बेसिकली है, है क्या। Django is a high level Python web framework, ठीक है। और वेब से ही हम आ, हमें मालूम पड़ जाता है कि ये बेसिकली Web Development के लिए यूज़ होता है। जैसे मैंने स्टार्टिंग के लेक्चर्स में जब हम Python स्टार्ट कर रहे थे तो उसी में मैंने बताया था कि Python पे हम बहुत कुछ काम कर सकते हैं। मशीन लर्निंग हो गया, जो है वो एआई का बहुत ज़्यादा काम कर सकते हैं, desktop based applications and mathematical applications, console based and web applications ही बना सकते हैं। तो वेब एप्लीकेशंस के लिए हमारे पास Django one of the best framework है Python का, जिस पे हम Web Development का काम कर सकते हैं, जो है वो front end back end both and साथ विथ डेटाबेस, ठीक है। तो Django के लिए हमें क्या चीज़ें चाहिए, हमें अलग से कोई सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे बेसिकली क्या होता है कि जब हम प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे होते हैं तो मोस्टली डेवलपर्स जो हैं वो प्रेफर करते हैं जो Python की अपनी आईडीईज हैं, लाइक एनाकोंडा एक बेस्ट आईडीई है। जैसे दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की भी आईडीई आती हैं, लाइक जावा के लिए इक्लिप्स और नेटबीन्स आता है, ठीक है। इसी तरह से पीएचपी के लिए भी डिफरेंट आईडीईज हमारे पास इंटरनेट पे मौजूद हैं, जेट ब्रेन वगैरह। तो Python के लिए मोस्टली जो यूज़ होती है आईडीई वो एनाकोंडा यूज़ होता है। अदरवाइज हम इतना कोई हैवी यानी कि नहीं, क्योंकि वो आईडीईज जो है वो अगेन हैवी है, काफ़ी ज़्यादा इंस्टॉलेशन उसका जीबीज में वो सॉफ्टवेयर है, आपका सिस्टम पॉसिबल है कि स्लो हो जाए और इंस्टॉलेशन में भी टाइम लग जाता है। तो हम उन तमाम चीज़ों को स्किप करके हमारा जो अपना बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट जो एडिटर है विजुअल स्टूडियो कोड, हम उसी को यूज़ करेंगे, ठीक है। Django का एक ब्रीफ बिल्कुल बेसिक इंट्रोडक्शन हमने देख लिया कि है क्या। ये बेसिकली वेब framework है, ठीक है। Python का एक framework है, यानी कि बना बनाया एक कोड स्ट्रक्चर हमें मिल चुका है। इसके अंदर हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ जो है वो functions, built in functions, classes हमारे पास हमें प्रोवाइड की गई हैं। और हमने सिंपल यानी कि इससे इजी ये हो गया है, अगर आपने पहले कभी फ्रेमवर्क्स पे काम किया है डिफरेंट लैंग्वेजेस पे, जैसे जावा का framework है, हाइबरनेट, स्प्रिंग, इस तरह से पीएचपी के फ्रेमवर्क्स हैं, कोऑर्डिनेटर, लारावेल, तो उनमें होता क्या है कि बेसिकली हमें एक बना बनाया लाइक कोड मिल जाता है और हमने सिर्फ उस कोड को यूज़ करके डेवलपमेंट करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ से इसको अलग से कोई डाउनलोड वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है, हम सारा काम ये कंसोल बेस्ड करेंगे, ठीक है। और ये जो कंसोल बेस्ड जो चीज़ें हम इंस्टॉल करते हैं अपने पास, बेसिकली इंस्टॉल होती हैं विद द हेल्प ऑफ जो है वो Python पैकेज मैनेजर होता है। अगर यहीं पे मैं यहाँ पे सर्च करूँ पी आई पी Python, तो पी आई पी बेसिकली है क्या, Python पैकेज मैनेजमेंट सिस्टम है। ये कंसोल बेस्ड Python में एक्सटर्नल चीज़ें इंस्टॉल करने के लिए काम आता है, ठीक है। जैसे कि Django हो गया, Django क्या है, एक framework है, ठीक है। और ये क्योंकि अब आ, हमें Python के साथ ही, जब Python की हमने इंस्टॉलेशन की थी उसी वक्त हमें साथ में ये चीज़ नहीं मिली थी, यानी कि हम बाद में इसको अलग से इंस्टॉल कर रहे हैं, तो यानी कि ये एक एक्सटर्नल चीज़ है, ठीक है। इस तरह से हंड्रेड्स ऑफ से मॉड्यूल्स हैं, फ्रेमवर्क्स हैं, लाइब्रेरीज हैं, काफ़ी कुछ है जो कि हमें Python के साथ मिलता है। जैसे कि मैं अगर एक वेबसाइट दिखाऊं आपको, P Y P I P Python, ये वेबसाइट, ये बेसिकली इसमें देखिए हमें यानी कि with the help of P I P package manager आप Python और कितनी सारी चीज़ें इंटरनेट पे अवेलेबल हैं। देखें अगर मैं फ्रेमवर्क्स की तरफ आऊँ तो लुक कि आप साथ में Python के साथ एक्सटर्नल कितनी सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। देखिए लंबी चौड़ी लिस्ट है, इनमें हर एक, यानी कि अगर मैं framework में Django पे ही क्लिक करूं तो लुक, तो Django से रिलेटेड कितने सारे मॉड्यूल्स, लाइब्रेरीज हमें यहाँ पे मिल जाती हैं। एक नीचे एक देखिए 500 पेजिनेशन पेजेस बने हुए हैं। तो इन तमाम चीज़ें यानी ला तादाद इस वक्त जो डेवलपर कम्युनिटी की है Python की वो बहुत बड़ी है। आपको Python से रिलेटेड हज़ारों चीज़ें जो हैं वो इंटरनेट पे मिलेंगी। आपने सिर्फ और सिर्फ उसको अपने Python जो आप सिस्टम में इंस्टॉल है उसके साथ इंस्टॉल करना है और उसको सिर्फ यूज़ करना है, ठीक है। तो इस तरह से हम PIP जो पैकेज मैनेजर है with help of PIP हम जो है वो Django या एक्सटर्नल जितने भी मॉड्यूल्स हैं, फ्रेमवर्क्स हैं, लाइब्रेरीज हैं, वो सब हम with the help of PIP package manager install करते हैं अपने पास, अपने लैपटॉप में, अपने सिस्टम में, अपने कंप्यूटर में।
अब हम कवर क्या क्या करेंगे विद द हेल्प Django. हम Django की इंस्टॉलेशन पे बाद में आते हैं। Django का एक बेसिक इंट्रोडक्शन तो हमने ले लिया कि एक वेब framework है। इसमें हम क्या क्या चीज़ें कवर करेंगे। सपोज कि मैं अपने कोड एडिटर में एक यहीं पे थोड़ा बहुत आपको लिख के दिखा देता हूँ कि फर्स्ट ऑफ ऑल आज तो हम इंट्रो एंड इंस्टॉलेशन देखेंगे, ठीक है। एंड आफ्टर दिस हम यूआरएल राउटिंग, इसमें एक बहुत ही ज़बरदस्त एक मैकेनिज्म बना हुआ है राउटिंग का, ठीक है। इसके अलावा Django टेम्पलेट्स, ठीक है, Django अपने एक टेम्पलेट्स हैं, इसके हम बाद में देखेंगे बेसिकली है क्या। एंड सेंडिंग डेटा, ठीक है, with the help of templates में से डेटा सेंड करना, ठीक है। इसी तरह से जो है वो गेट एंड पोस्ट इन Django कैसे काम करता है। अगर आपने पहले कभी सर्वर साइड प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पे काम किया है विद एचटीएमएल, तो गेट और पोस्ट फॉर्म से रिलेटेड अच्छी चीज़ है, आप सिमिलर होंगे इस चीज़ से कि ये है क्या, ठीक है। इसी तरह से Django के मॉडल्स हम पढ़ेंगे कि Django के अंदर मॉडल्स कैसे हैं, क्या हैं, किस तरह से काम करते हैं, ठीक है। और इसी तरह से जो है वो Django एडमिन पैनल साथ हम काम करेंगे, ठीक है। And after this registration, user registration, ठीक है। अगर स्पेलिंग में मैं मिस्टेक करूं तो सॉरी, ठीक है। इस and Django admin panel with database, ठीक है। इस तरह रजिस्ट्रेशन हो गए, ठीक है, यूजर लॉगिन सिस्टम, इसी तरह से जो है वो dynamic URL routing one of the most important topic है अपनी वेबसाइट्स को और ज़्यादा सिक्योर बनाने के लिए। इस तरह से एंड then post SQL जो है इसका सेटअप वगैरह हम यानी कि Django के साथ इसी तरह से स्टार्टिंग के लेक्चर्स में मैंने बताया था कि हम साथ में प्रोजेक्ट्स पे काम करेंगे। स्टार्टिंग ही लेंगे विथ ब्लॉग प्रोजेक्ट और उसके बाद हम एक वेदर ऐप बनाएंगे एंड आफ्टर दिस हम एक रियल टाइम चैट एप्लीकेशन भी बनाएंगे विद हेल्प ऑफ Django। हम, हम मेरी पूरी कोशिश होगी कि हमारे पास जितना टाइम है इस टू मंथ्स के क्रैश कोर्स में हम इन तीनों प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें ताकि इन फ्यूचर वो चीज़ें आपके काम आए, ठीक है। इसको डोंट सेव कर लेता हूँ। अब सबसे पहले करना क्या है कि मेरे पास जैसे मेरा ये फोल्डर डायरेक्टरी था जिसमें हम लास्ट लेक्चर्स के अंदर काम कर रहे थे, Python क्लासेस नाम का फोल्डर था जिसमें हम हमारे पास Python बिगिनर में जो ऐप डॉट पाई था जिसमें हमने अभी तक जो Python फॉर बिगिनर्स जो हमने पढ़ा, जो बिगिनर लेवल हमने Python की कवर की, जिसके अंदर हमारे पास जो है वो यानी कि कंडीशंस, लूप्स और लिस्ट एंड डिक्शनरीज और इन तमाम चीज़ों के बारे में हमने बेसिक जो है वो पढ़ लिया था। नाउ आफ्टर दिस अब हम पूरी तरह से रियल टाइम डेवलपमेंट की तरफ आ गए हैं। तो मैं यहाँ पे अपने फोल्डर डायरेक्टरी पे हूँ, ठीक है। इसी फोल्डर डायरेक्टरी के हिसाब से मैंने सीएमडी में भी ओपन कर दिया है। आप देख सकते हैं कि D drive and my folder name university data and then after my Python class this one. हम क्योंकि इस वक्त मैं अपने फोल्डर डायरेक्टरी के अंदर मौजूद हूँ, तो मैं सबसे पहला काम यहाँ पे क्या करूँगा कि मैं Django को यानी कि इंस्टॉल करना देखूंगा, ठीक है। मगर इंस्टॉलेशन से पहले मैं एक और चीज़ कि अगर आपने पहले कभी लाइक यूज़ की हैं कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस लाइक जावा हो गया, ठीक है। वंस अगेन मैं जावा का इस वजह से एग्जांपल दे रहा हूँ बार बार क्योंकि जावा अपनी जगह एक बहुत ही पावरफुल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और बहुत ज़्यादा इस पर जो है वो काम होता है, यूज़ होता है और मोस्टली बेसिक लेवल पे स्टूडेंट्स को जावा काफ़ी ज़्यादा पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो जब भी कभी जावा की बात आती है, ठीक है, तो वहाँ पे वर्चुअल मशीन का एक कॉन्सेप्ट दिया जाता है जिसको हम जेवीएम जावा वर्चुअल मशीन भी कहते हैं, ठीक। वर्चुअल मशीन बेसिकली होता क्या है, या वर्चुअल यानी कि मेमोरी या वर्चुअल एरिया बेसिकली क्या होता है, लाइक कि इस वक्त जैसे ये मेरा लैपटॉप है, इसके अंदर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम चल रहा है और ये जितने भी फोल्डर्स हैं लाइक सब कुछ यहाँ पे हो रहा है, राइट। और ये पूरा एक ही लाइक सॉफ्टवेयर पे हम काम कर रहे हैं, ये तमाम चीज़ें एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं। भाई डी ड्राइव है, डी ड्राइव के अंदर फोल्डर स्ट्रक्चर है वगैरह। वर्चुअल में क्या होता है कि लाइक हम अलग से अपना एक कोई नई बाउंड्री क्रिएट कर रहे होते हैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, ठीक है, एक नई एरिया रिजर्व कर रहे होते हैं कि जिसके बाद हमें एक बाउंड्री मिल जाती है और हम सारा काम उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, उस यानी कि बाउंड्री के अंदर रह के हम काम करते हैं। तो Python के लिए भी ऐसा है कि जब हम प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे होते हैं तो यहाँ पे लाजमी होता है कि हम एक वर्चुअल एरिया क्रिएट कर लें, ठीक है, एक वर्चुअल जो है वो रैपर क्रिएट कर लें। रैपर से मुराद अगेन के एक बाउंड्री, ठीक है, एक एक महदूद लिमिटेड एक एरिया। तो यहाँ पे भी जब हम Python की बात करेंगे तो यहाँ पे भी हमें एक वर्चुअल एरिया बनानी पड़ेगी। तो मैंने जब स्टार्टिंग पर क्या बताया कि जितने भी पैकेजेस हैं ये with the help of P I P create करते हैं। तो यहाँ पे भी मैं सबसे पहले पी I P लिखूंगा और मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में करना क्या है, मैं एक वर्चुअल एरिया क्रिएट कर दूंगा। इसके लिए यानी कि कोई लिमिट नहीं है। सपोज कि आप मल्टीपल प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं, आपने एक प्रोजेक्ट बनाया, ठीक है, आप दूसरा प्रोजेक्ट काम कर रहे हैं, आप तीसरा प्रोजेक्ट बना रहे हैं, ठीक है, तो आपकी चॉइस है कि आप हर प्रोजेक्ट के लिए अलग अलग एक वर्चुअल एरिया रिजर्व करें या के अंदर काम करें, तो नो इशू, ठीक। मगर एक बेहतर यही रहता है कि आप एक वर्चुअल एरिया क्रिएट कर दें अपने कंप्यूटर के अंदर, ठीक। तो एक वर्चुअल एरिया यहाँ पे क्रिएट करने के लिए आप लाजमी इन कमांड्स को नोट करते जाइएगा कि इंस्टॉल वर्चुअल, ठीक है, ई एन वी इन्वायरमेंट, ठीक है, एंड देन रैपर, ठीक है। स्पेलिंग का लाजमी ख्याल रखिएगा, P I P install virtual E N V से मुराद environment wrapper dash W I N, ठीक है। हम विंडोज पे काम कर रहे हैं। मैं जैसे इंटर करूंगा तो यहाँ पे ये मेरा CMD क्या करेगा, क्योंकि हम ये ऑनलाइन सारी चीज़ें इंस्टॉल करेगा तो सेकंड्स इसमें लगेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट होने के लिए हमारे सिस्टम पे। और जैसे कि मैं ऑलरेडी यानी कि एक वर्चुअल एनवायरनमेंट अपने सिस्टम में क्रिएट कर चुका हूं, तो मुझे पता था कि मेरे पास ये आएगा, वो क्या है, रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड, ठीक है, यानी कि मेरे पास ऑलरेडी एक वर्चुअल एनवायरनमेंट या मेरे सिस्टम में बना हुआ है, ठीक है। वर्चुअल एनवायरनमेंट बनाने के बाद ये होता है कि आप वो वर्चुअल एरिया किस नाम से बना रहे हैं, ठीक है। आप वर्चुअल एक एरिया के अंदर जो आप काम करेंगे वो किस प्रोजेक्ट पे करेंगे, वो क्या है, वो भी यहाँ पे लाजमी बताना होता है इसको। तो वो आप अलग-अलग बना सकते हैं विद डिफरेंट डिफरेंट नेम, जबकि वर्चुअल एरिया ये जो वर्चुअल रैपर क्रिएट हो रहा है ये एक ही टाइम करना होता है अपने सिस्टम में, और मेरे पास ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। ये कमांड रन करने के बाद आपके पास एक इंस्टॉलेशन आएगी, बीच में यहाँ पे CMD में कोई ऑप्शन नहीं होता, येस या नो कुछ भी नहीं, आपके पास वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा। आफ्टर दिस अब मैंने यहाँ पे क्या करना है, इस वर्चुअल एनवायरनमेंट के अंदर अपना एक ऐप बनाना है, ठीक है, कि मैं इस जो मैंने ये एक बाउंड्री एक एरिया रिजर्व किया है एक वर्चुअल, इसके अंदर मैं अब फलां नाम के एक ऐप के लिए काम करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो उसके लिए एम के, एम के शॉर्ट फॉर्म में मेक डायरेक्टरी का, ठीक है, मैं एक डायरेक्टरी बना रहा हूँ एम के वर्चुअल, ठीक है, E N V environment and then your like उस बाउंड वर्चुअल एरिया के अंदर आप क्या काम करना चाह रहे हैं, किस ऐप पे काम करना चाह रहे हैं, तो उस अपनी ऐप का नाम, तो वो यूजर डिफाइन होता है तो आप कोई भी इसको नाम दे सकते हैं। सपोज कि मैं इसको नाम दे रहा हूँ Django ऐप, ठीक है, एक यानी कि डायरेक्टरी बना रहा हूँ अपने उस वर्चुअल एरिया के अंदर, make virtual E N V Django, right, ठीक। तो मैं इसको ऐसी इंटर करूंगा, मेरे पास अब क्या होगा कि एक the name of Django app, हाँ ठीक है, एक लाइक बैकग्राउंड में इस मेरे वर्चुअल एरिया में एक ऐप बन जाएगी। ये इतना ज़्यादा यानी कि परेशान होने वाली या कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, ये फर्स्ट टाइम का एक प्रोसेस है, ठीक है, किसी भी ऐप पे काम करने के लिए। अब देखें कि देख मेरे पास क्या हुआ कि लुक क्रिएटेड वर्चुअल एनवायरनमेंट, एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट हो चुका है, ठीक है। पैकेज सीड इसका ये है और ये मेरे पास सक्सेसफुली यानी कि इस वक्त इंस्टॉल हो चुका है। अब आप फ़र्क देखिएगा, पहले मैं मेरी डायरेक्टरी देखें, D drive, university data folder name, Python class folder name, ठीक है। अब क्या है कि मैंने अब जिस नाम से ये ऐप क्रिएट किया अपने वर्चुअल में, वो नाम यहाँ पे मेरे पास पहले आ रहा है। लुक, इसका मतलब है कि मैंने एक डायरेक्टरी बना दी है with the name of Django app. मैं इसी वर्चुअल एरिया के अंदर इस डायरेक्टरी पे काम कर रहा हूँ, यानी कि इस वक्त ये जो मेरी ये जो डायरेक्टरी है ये एक वर्चुअल एरिया के अंदर, एक वर्चुअल मेमोरी के अंदर आ चुका है सक्सेसफुली, यानी कि अब हम वर्चुअली काम कर रहे हैं, ठीक है। नाउ आफ्टर दिस अब हम यानी कि सिंपली क्या करेंगे, अपना Django इंस्टॉल करेंगे। Django भी बार बार इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हमने सिर्फ और सिर्फ एक वर्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएट करना होता है एंड आफ्टर दिस हम Django इंस्टॉल कर देंगे। आफ्टर इसके बाद जब आप मल्टीपल प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं, आपने कोई न्यू प्रोजेक्ट शुरू कर दिया तो बार बार कोई Django के इंस्टॉलेशन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर आप इस तरह से डायरेक्टरी कोई दूसरी बनाना चाह रहे हैं तो इस तरह से डायरेक्टरी आप वाली दूसरी बना रहे हैं, जैसे मैंने एक Django ऐप नाम की डायरेक्टरी यहाँ पे क्रिएट की है, ठीक है। तो अब मैंने Django इंस्टॉल करना है। Django इंस्टॉल की एक बिल्कुल ही आसान कमांड है, pip install Django। Okay, D इसमें साइलेंट है, ठीक है, ऐसा ना हो कोई पढ़ेगा Django, सो इट्स Django, मगर बहुत से लोग Django भी प्रोनाउंस करते हैं इसको। तो इट्स ऑलमोस्ट डन।
देखिए इसमें Django के साथ पैकेजेस कौन कौन से इंस्टॉल किए हैं, user data, SQL parse and Django वगैरह वगैरह, ये कुछ पैकेजेस हैं और ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है मेरे पास। ठीक है, सक्सेसफुली Django मेरे पास इंस्टॉल हो चुका है मेरे इस पर्टिकुलर वर्चुअल एरिया के अंदर, वर्चुअल मेमोरी के अंदर। ठीक है, तो अब मैंने क्या करना है, अब मैंने सिंपली अपने प्रोजेक्ट का फोल्डर क्रिएट करना है, यहाँ पे Django फोल्डर क्रिएट करना है। ठीक है, Django प्रोजेक्ट का, ठीक है, जिसमें Python और Django सारा एक स्ट्रक्चर क्रिएटेड होगा। ठीक है, क्योंकि अब तक तो मैंने सिर्फ वर्चुअल एरिया बनाया था with the help of this. ठीक है, नाउ अब मैं अपने इस एरिया के अंदर अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करने जा रहा हूँ, यानी कि अपना प्रोजेक्ट फोल्डर क्रिएट करने जा रहा हूँ। तो उसके लिए उसकी डायरेक्टरी क्या है, इसके लिए इसकी डायरेक्टरी है मीन्स Django, ठीक है, डैश एडमिन स्टार्ट प्रोजेक्ट, ठीक है, and then your project name. तो मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट को नाम क्या दूं, मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट को नाम देना चाह रहा हूँ, मीन्स के फोल्डर नेम आपका क्या हो, तो मैं इसको नाम दे रहा हूँ माय प्रोजेक्ट या फिर Django प्रोजेक्ट। तो माय प्रोजेक्ट ठीक है, नाम इजी, मगर एक जो है वो प्रोफेशनल तरीका ये है कि हमेशा ये फोल्डर नेम आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से हो। सपोज कि आप ब्लॉग प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो फोल्डर नेम ब्लॉग रखना चाहिए, आप चैट एप्लीकेशन पे तो उस हिसाब से फोल्डर नेम होना चाहिए। तो मैं फिलहाल इसको माय प्रोजेक्ट जो है वो नाम दे रहा हूँ। इंटर करते ही मेरे पास देखें यहाँ पे कोई आगे लाइन नहीं है, मगर आप पीछे देख सकते हैं कि मेरे पास फोल्डर मेरी ड्राइव में ये माय प्रोजेक्ट नाम का फोल्डर क्रिएट हो चुका है, सक्सेसफुली हो चुका है। ठीक है, तो अब मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पे सीडी करके अपने माय प्रोजेक्ट फोल्डर में जाऊंगा एंड देन अब हम अपने फोल्डर में आ चुके हैं। ठीक है,
तो अब क्योंकि हम अपने फोल्डर में आ चुके हैं तो अब मैंने सिंपली यहाँ पे क्या करना है
कि अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस प्रोजेक्ट में है क्या क्या। लुक, ये मैं यहाँ पे मेरे पास अपने कोड एडिटर के अंदर भी देखें ये फोल्डर आ चुका है। इस फोल्डर के अंदर फोल्डर मौजूद होता है माय प्रोजेक्ट, यानी कि अलग से जो मेन फोल्डर नेम है वो तो होगा, उसके अंदर अलग से फिर आपका सेम नाम का एक फोल्डर मौजूद होता है माय प्रोजेक्ट, एंड उससे बाहर जो है यहाँ पे हमारे पास मैनेज नाम का फाइल होता है, मैनेज डॉट पाई यानी कि डॉट Python फाइल। याद रहे इस फाइल को आपने छेड़ना नहीं है, इस फाइल के अंदर कुछ भी नहीं करना है आपने, इस फाइल को यानी कि आप थोड़ी देर के लिए भूल जाएं कि मेरे प्रोजेक्ट में इस नाम की फाइल है भी या नहीं, मगर इसको डिलीट नहीं करना है, ठीक है। ये one of the most important file है और इसी फाइल की मदद से हमारा प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट रन हो रहा होता है हमारे सिस्टम पे, ठीक है। तो इस फाइल में हमने फ़िलहाल अपनी बिगिनर्स लेवल पे इस फाइल में हमने कुछ भी नहीं करना है, इसको इसके अंदर कोई चेंजिंग नहीं करनी। जबकि माय प्रोजेक्ट नाम की जो अलग से अंदर एक फोल्डर मौजूद है उसके अंदर हमारे पास मल्टीपल फाइल्स यहाँ पे मौजूद हैं। एक इनिट नाम की फाइल होती है जो कि फ़िलहाल एम्प्टी है, तो इसको हम फ़िलहाल स्किप कर लेते हैं। इसको फ्यूचर में ए एस जी आई या आज की फाइल नाम होता है, इसके अंदर भी अपनी सिस्टम्स और एनवायरनमेंट से रिलेटेड जितने भी हैं वो बिल्ट इन कोड है। एंड then setting dot py, जो मेन सेटिंग है हमारे प्रोजेक्ट की वो कंप्लीट यहाँ पे मौजूद है। इसमें हम खुद से भी काफ़ी सारा काम करने वाले हैं इन फ्यूचर, जब हम अब पूरी तरह से जब प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू करेंगे तो इसमें हम सेटिंग नाम की फाइल के अंदर भी काफ़ी सारा काम करने वाले हैं अपने प्रोजेक्ट सेटिंग से रिलेटेड, ठीक है, कि हमने प्रोजेक्ट को किस हिसाब से सेट करना है, कैसा सेट करना है, तो वो सारा काम इस फोल्डर के अंदर, इस फाइल के अंदर होता है। इस तरह से one of the most important file U R U R Ls. U R Ls basically क्या होता है, जैसे कि सपोज मेरी uh, uh, अब हम Web Development कर रहे हैं तो मीन्स वेबसाइट बना रहे हैं तो उसकी कोई यू आर एल होगी W W W something dot com. After this something dot com के बाद मैं कौन सा पेज ओपन कर रहा हूँ, सपोज मैं अबाउट अस का पेज ओपन कर रहा हूँ, सपोज मैं गैलरी का पेज ओपन कर रहा हूँ, मैं कॉन्टैक्ट अस का पेज ओपन कर रहा हूँ, या मैं डैशबोर्ड पर हूँ तो वहाँ पे रिकॉर्ड इंसर्ट कर रहा हूँ, अपडेट कर रहा हूँ, डिलीट कर रहा हूँ, तो वो हर चीज़ के अलग अलग लाइक पेजेस होते हैं। तो उन पेजेस के ऊपर टॉप पे यूआरएल क्या दिखाई देनी चाहिए, ठीक है, तो वो यूआरएल से रिलेटेड सारा काम हम यहाँ पे कर रहे होते हैं, ठीक है। ये एंड इन कमिंग लेक्चर्स जो हैं हम डायनामिक यूआरएल्स भी पढ़ेंगे कि किस तरह से ऑटो यूआरएल खुद ही जनरेट हो, मैं खुद से यहाँ से डिफाइन ना करूँ, तो वो कंप्लीट काम हम करने जा रहे हैं। तो ये था एक बेसिक इंट्रोडक्शन हमारे Django का, Django project and Django installation, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर यहाँ तक इतना काफ़ी है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।